जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज है गुरु पूर्णिमा और मेरी तरफ से आप सभी को गुरु पूर्णिमा की मंगल शुभकामनाएं। दोस्तों, गुरु पूर्णिमा के दिन से ही चातुर्मास यानी कि सावन, भाद्रपद मास, आश्विन और कार्तिक मास, ये चार महीने का प्रारंभ होता है। वैसे तो देखिए, देवशयनी एकादशी से ही चातुर्मास प्रारंभ हो जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो नियम लिए जाते हैं वो आषाढ़ मास की पूर्णिमा यानी कि गुरु पूर्णिमा से ही लिए जाते हैं। तो आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। आज से आप किसी भी नियम का प्रारंभ कर सकते हैं। आप चाहें तो पूरे चातुर्मास का व्रत धारण कर सकते हैं, या फिर अगर आप चातुर्मास के व्रत नहीं करते हैं तो चातुर्मास में कोई ना कोई नियम ले लीजिए। मतलब देखिए, व्रत नहीं कर रहे हैं कोई बात नहीं, व्रत सभी नहीं कर पाते हैं, लेकिन नियम का पालन तो प्रत्येक व्यक्ति कर सकते हैं। अपनी सुविधा के अनुसार कोई नियम ले लीजिए। प्रतिदिन उस नियम का पालन अगर आप चार महीने तक करते हैं, चातुर्मास मतलब आषाढ़ मास की पूर्णिमा से कार्तिक मास की पूर्णिमा तक करते हैं, तो आपके पुण्य कर्म संचित होते हैं। और पुण्य कर्म संचित होने से क्या होते हैं, जो हमारे जीवन में परेशानियां बनी हुई हैं, बहुत समय से बनी हुई हैं, जब हम इतना अधिक पुण्य कर्म संचित कर लेते हैं इन चार महीनों में धर्म कर्म इत्यादि करके दान करते हैं या व्रत धारण करते हैं, तो इससे जो पुण्य कर्म संचित होता है उससे हमें सुख की प्राप्ति होती है। पाप कर्म नष्ट होते हैं तो पुण्य कर्म उदित होते हैं। तो इसलिए ये चातुर्मास को बहुत श्रेष्ठ माना गया है। तो आप अपनी सुविधा के अनुसार कोई ना कोई नियम जरूर लीजिए। आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही अचूक उपाय, जिसे आपको पूरे चातुर्मास तक नियम पालन के तौर पर करना है। और हाँ, ध्यान रखिए, अगर आप इस नियम का पालन कर लेते हैं पूरे चातुर्मास मतलब आषाढ़ मास की पूर्णिमा से और चातुर्मास समाप्त होने तक यानी कि कार्तिक मास की पूर्णिमा तक, तो आपके जीवन की कोई भी समस्या हो, कितनी भी बड़ी समस्या हो और कैसी भी समस्या हो, समाप्त हो जाएगी। बहुत से लोगों का प्रश्न होता है कि हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है, क्यों हम इतना कष्ट पा रहे हैं, क्यों हमें ये जीवन मिला है, अगर हमें दुख ही भोगना है तो हम धरती पर आए क्यों हैं। तो इस तरह के बहुत सारे सवालों के जवाब मिल जाते हैं इस उपाय को करने से। ये एक ऐसा उपाय है जिसे अकाट्य उपाय कहा गया है, अकाट्य शस्त्र कहा गया है, और हजारों लोगों ने इस उपाय को किया है, हजारों लोगों ने इस उपाय को अपनाया है अपने जीवन में और उन्हें सुख की प्राप्ति भी हो रही है। बहुत सारे ऐसे प्रमाण आपको मिल जाएंगे कि जिन लोगों ने इस उपाय को किया है और असाध्य बीमारियों से, असाध्य परेशानियों से मुक्ति पाई है। तो अब जानते हैं कि उपाय क्या करना है। देखिए, एक मंत्र आता है, यस्य स्मरण मात्रेण जन्म संसार बंधनात् विमुच्यते नमस्तस्मै विष्णवे प्रभु विष्णवे। मतलब जिस प्रभु के नाम के स्मरण करने मात्र से ही सभी प्रकार के जन्म और कर्म के बंधन से मुक्ति मिल जाती है, वो है भगवान श्री हरि विष्णु। और ये मंत्र जो आपने सुना, ये विष्णु सहस्रनाम का है।
आपको प्रतिदिन विष्णु सहस्रनाम का पाठ इस चातुर्मास में करना है, लेकिन एक विशेष नियम के साथ। एक समय निश्चित कीजिए कि कौन सा समय आपके अनुकूल है जिस समय प्रतिदिन आप पाठ कर सकते हैं। मतलब अगर आपके पास सुबह समय है कि प्रतिदिन आप सुबह पढ़ सकते हैं तो सुबह पढ़ लीजिए, नहीं तो शाम के समय या फिर रात के समय, जो भी समय आपके अनुकूल हो। तो सबसे पहले तो आपको सुबह और शाम में से निश्चित करना है किस समय आप पाठ करेंगे। उसके बाद एक टाइम निश्चित कीजिए, जैसे कि सुबह प्रतिदिन पाँच बजे या छः बजे या आठ बजे, जो भी समय आपके अनुकूल हो उसके अनुसार एक समय निश्चित कर लीजिए। फिक्स हो वो टाइम, प्रतिदिन आप उस समय बैठकर और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करेंगे। समय निश्चित करने से क्या होता है, देखिए समय का बहुत महत्व है। अगर आप प्रतिदिन एक ही समय पर कोई भी एक कार्य करते हैं तो उसकी वैल्यू बढ़ जाती है, उस काम का महत्व कई गुना बढ़ जाता है। मतलब अगर आप प्रतिदिन मंदिर एक समय पर, निश्चित समय पर जाना शुरू कर दें तो उस मंदिर के देवता भी आपकी प्रतीक्षा में होते हैं कि आप इस समय मंदिर आने वाले हैं। आप नियम निश्चित कीजिए, ईश्वर भी आपकी प्रतीक्षा करते हैं। इसलिए प्रयास करना चाहिए कि अगर हम किसी विशेष मनोकामना से या फिर कोई ऐसा विशेष उद्देश्य है हमारा जिसके लिए हम पूजा पाठ कर रहे हैं, तो हमें एक निश्चित समय करना चाहिए। और वैसे तो ये पाठ कभी भी किया जा सकता है, लेकिन अगर कोई विशेष उद्देश्य है तो उसके लिए समय निश्चित कर लेना चाहिए। और चातुर्मास में तो अगर हम कोई भी नियम लेते हैं तो नियम पूर्वक उसका पालन करना चाहिए, समय का भी ध्यान रखना चाहिए। तो बहुत आवश्यक है कि एक समय निश्चित कर लीजिए किस समय आप पाठ करेंगे। और हाँ, समय सुबह से लेकर शाम तक, रात्रि तक कभी भी आप निश्चित कर सकते हैं। मतलब ब्रह्म मुहूर्त में भी आप ये पाठ कर सकते हैं, दिन में भी आप ये पाठ कर सकते हैं, शाम के समय और रात्रि के समय भी आप ये पाठ कर सकते हैं। तो टाइम अपने हिसाब से नोट कर लीजिए किस समय आपको पाठ करना है। और जैसे कि आज गुरु पूर्णिमा है, वीडियो देर से जा रही है, तो शाम के समय अगर आप करते हैं तो कल चाहें तो अगर आपके लिए अनुकूल ना हो शाम का समय तो सुबह से भी कर सकते हैं, लेकिन फिर आपको प्रतिदिन उसी समय पर करना होगा जिस समय आप कल करेंगे। अगर आज का समय आपके अनुकूल नहीं है तो कल से जो समय आप फिक्स करेंगे उसी समय पर प्रतिदिन चार महीने तक आप करेंगे। अब जैसे कि कई भक्त हैं जो कि ये वीडियो बीच में भी देखेंगे, चातुर्मास के दौरान भी देखेंगे, तो क्या वो शुरू नहीं कर सकते हैं इस उपाय को? बिल्कुल कर सकते हैं। जिस दिन आप इस वीडियो को देख रहे हैं उसी दिन से आप ये प्रारंभ कर दीजिए उपाय। निश्चित ही आप जितने दिन भी करेंगे, मतलब 21 दिन भी अगर आप लगातार इस उपाय को कर लेते हैं तो निश्चित ही आपके जीवन में परिवर्तन जो देखने को मिलेगा वो आपके लिए अद्भुत होगा। ये पाठ करने से पहले आपका स्नान करना आवश्यक है, शुद्ध होना आवश्यक है। फिर भगवान श्री हरि विष्णु की जो भी फोटो या मूर्ति है आपके घर में, उनके सामने शुद्ध घी का एक दीपक प्रज्वलित कर लीजिए। अब एक आसन डालकर बैठ जाइए, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिए। बस इतना ध्यान रखिए, काले और नीले रंग के वस्त्र मत पहनिए। इसके अलावा कोई सा भी शुभ रंग आप धारण कर सकते हैं। और पहले दिन अपने हाथ में जल और पुष्प लेकर या मानसिक रूप से भी भगवान श्री हरि विष्णु को साक्षी मानकर संकल्प ले लीजिए कि आप आज से प्रारंभ कर रहे हैं ये पाठ और कार्तिक मास की पूर्णिमा तक आप ये पाठ करेंगे। अब जैसे कि विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आपको करना है श्री सूक्त से संपुटित करके। प्रतिदिन आपको एक बार पहले श्री सूक्त का पाठ करना है, फिर आपको विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना है और उसके बाद फिर से श्री सूक्त का पाठ करना है। तो ये विष्णु सहस्रनाम संपुटित हो जाएगा श्री सूक्त से। श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी दोनों की पूजा अगर संयुक्त रूप से ना की जाए तो पूजा पूर्ण नहीं मानी जाती, क्योंकि पालनहार भगवान श्री हरि विष्णु है। लेकिन पालन पोषण के लिए जिस चीज की आवश्यकता होती है वो होती है लक्ष्मी। तो भगवान श्री हरि विष्णु जो पालनहार हैं वो इस वजह से क्योंकि उनके पास लक्ष्मी है, लक्ष्मी के बिना तो पालन करना असंभव है, इसलिए आवश्यकता है श्री हरि विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी की संयुक्त पूजा करने की। तो जो आपके पास मूर्ति या प्रतिमा है वो भी श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की ही होनी चाहिए। तो प्रतिदिन आपको इसी प्रकार से विष्णु सहस्त्रनाम को श्री सूक्त से संपुटित करके और पाठ करना है। और हाँ, अगर आप किसी मनोकामना के निमित्त ये नियम पालन कर रहे हैं तो पहले ही दिन भगवान श्री हरि विष्णु से अपनी मनोकामना कह दीजिए। और हाँ, भगवान श्री हरि विष्णु से प्रार्थना कीजिए कि जो आपकी मनोकामना है अगर वो आपके अनुकूल है, आपके लिए लाभकारी है, आपके हित में है, तो भगवान श्री हरि विष्णु उसे पूर्ण करें। आपके इस जीवन का उद्देश्य क्या है, भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से आपको उस ज्ञान की प्राप्ति हो। इस प्रकार से आपको विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना है भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा की प्राप्ति के लिए, उनकी प्रसन्नता के लिए। इस उपाय में आपका एक भी पैसे का खर्चा नहीं है। बस आपको एक दीपक जलाना है और बैठ जाना है भगवान श्री हरि विष्णु के सामने, माँ लक्ष्मी के सामने पाठ करने के लिए। प्रतिदिन नियम से कीजिए और अपने जीवन में जो अनुभव आपको प्राप्त होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। और हाँ, इन चार महीनों में आपने कैसा अनुभव किया, किस प्रकार की शांति, किस प्रकार का सुकून आपको प्राप्त हुआ, मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से आपके जो कष्ट थे वो कितने अधिक समाप्त हुए, आर्थिक तंगी कितनी दूर हुई, इन सभी चीज़ों का बारीकी से अनुभव कीजिए। देखिए, बहुत बड़े चमत्कार हो सकते हैं इस उपाय के, लेकिन विश्वास पर निर्भर करता है आप में कितना धैर्य है, आप में कितनी भक्ति है, कितनी श्रद्धा से आप इस उपाय को कर रहे हैं, इस पर बहुत कुछ निर्भर करता है। सब कुछ सिर्फ मनोकामना के लिए नहीं करना चाहिए, कुछ चीज़ें संचित भी करनी चाहिए। जिस प्रकार से खर्च के लिए हम धन रखते हैं और कुछ सेविंग्स में भी रखते हैं बचाकर, उसी प्रकार से पुण्य कर्म भी सभी खर्च नहीं किए जाते हैं, कुछ पुण्य कर्म करके संचित भी किए जाते हैं। तो संचित करने के लिए ये पुण्य कर्म अत्यंत श्रेष्ठ पुण्य कर्म है, जो सभी प्रकार के पापों का नाश करके आपके जीवन को एकदम प्रकाशमय कर देता है। और हाँ, कार्तिक मास की पूर्णिमा पर जब इस पाठ के समापन का दिन होगा तब दान दक्षिणा के लिए कुछ ब्राह्मण को अपने हिसाब से आप देख लीजिए, जितनी भी आपकी सामर्थ्य हो उसके अनुसार अन्न, धन या फिर वस्त्र इत्यादि दान कर दीजिए। कोई बहुत विशेष नियम नहीं है इसमें, किसी प्रकार के उद्यापन की कोई समस्या नहीं है। और हाँ, आप चाहें अगर तो आगे भी इसको इसी प्रकार से कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि चार महीने करने के बाद आप बंद करें। मैं जानती हूँ बहुत से भक्त ऐसे भी होंगे जो कि चार महीने करने के बाद जो आनंद का अनुभव प्राप्त करेंगे, उसके बाद अपने जीवन में कभी भी इस कार्य को करना छोड़ ही नहीं सकते। ये मेरा अपना अनुभव है, इसके साथ ही दावा है मेरा, आपके जीवन में परिवर्तन ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो जिस दिन आप ये वीडियो देख रहे हैं उसी दिन से उपाय शुरू कर दीजिए और अपने अनुभव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। इसके साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।